सो लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि गार्ड आकर Xiao Mu को पकड़ लेते हैं तो मैंगुई उन्हें स्टॉप करा के उनके पास आती है एंड कहती है, मेरी सिस्टर से दूर रहो, जिसे सुन के सब शॉक रह जाते हैं। मैंगुई Xiao Mu से कहती है, अपना फेस अब हाइड मत करो, तो वो वैसा ही करती है। Then मैंगुई सबको बताती है, ये मेरी खोई हुई ट्विन सिस्टर है Xiao Mu. तो पूरा क्रू ये जानकर शॉक रह जाता है एंड रिपोर्टर्स उन्हें शूट करने लगते हैं। आगे वो Xiao Mu को एक रूम में लाती है तो Xiao Mu उससे पूछती है, आपने तो मुझे सीक्रेट हाइड रखने को बोला था, फिर आज आपने मुझे एक्सपोज क्यों किया? तो वो कहती है, अब मुझे लगता है कि ये सीक्रेट और हाइड नहीं करना चाहिए और तुम मेरे साथ अब मेरे घर में ओपनली रह सकती हो। तो Xiao Mu एग्री हो जाती है। तभी मैंगुई को Chen Mo की कॉल आती है तो वो Xiao Mu से कहती है, ये तुम्हारा असिस्टेंट था ना, अब ये तुम्हें कॉल क्यों कर रहा है? तो Xiao Mu उसे कॉल पिक करने को कहती है, लेकिन मैंगुई उसे Chen Mo से दूर रहने के लिए कहती है। तो फिर Chen Mo उसके प्राइवेट नंबर पे फ़ोन करता है, जिसे देख के मैंगुई उससे कहती है, इसके पास तुम्हारा प्राइवेट नंबर कैसे है? क्या इसको तुमने हमारी identity के बारे में बता दिया? तो Xiao Mu उससे कहती है, नहीं, मैंने किसी को भी ये नहीं बताया। Chen Mo को तो ऑलरेडी इसके बारे में पता था, लेकिन उसने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो किसी को नहीं बताएगा। तो मैंगुई कहती है, तुम्हें उस पर ट्रस्ट कैसे है, क्या तुम उसे लाइक करती हो? तो Xiao Mu कुछ नहीं बोल पाती। तो मैंगुई कहती है, मुझे उसके बारे में ऑलरेडी पता था, शायद तुम्हें अब बताने का वक्त आ गया है। एंड जाकर एक फाइल लेकर Xiao Mu को देखकर ओपन करने को कहती है, जिसमें Chen Mo की रिपोर्टर वाली फोटोज होती हैं एंड जिसे देखकर Xiao Mu को काफ़ी बड़ा झटका लगता है। आगे Chen Mo उससे मिलने आता है तो वो काफ़ी चुप बैठी होती है। Chen Mo कहता है, मुझे मैंगुई के बारे में पता चल गया, लेकिन Xiao Mu उसे ना जानने का प्रिटेंड करती है। तो Chen Mo कहता है, तुम मुझे ना जानने का नाटक क्यों कर रही हो? क्या तुम्हें मैंगुई ने फोर्स किया है ऐसा करने के लिए? तो वो जाने लगती है, लेकिन Chen Mo उसका हाथ पकड़ लेता है एंड कहता है, मुझे पता है तुम ये सब अपनी सिस्टर के कहने पे कर रही हो, क्या तुम्हें मुझ पे बिलीव नहीं है? तो वो कहती है, हाँ, मुझे अब तुम पे और ट्रस्ट नहीं है। रिपोर्टर Chen Mo. तो वो काफ़ी सरप्राइज हो जाता है एंड उसका हाथ छोड़ देता है। वो कहती है, ये सच है ना कि तुम एक रिपोर्टर हो और इसलिए ही तुम मुझे फॉलो कर रहे थे ताकि तुम मेरी इन्वेस्टिगेशन कर सको और मेरे बारे में गॉसिप कर सको। तो वो कहता है, हाँ, मैं तुम्हारी इन्वेस्टिगेशन के पर्पज़ से आया था, लेकिन मैंने तुम्हें कभी हार्म नहीं पहुंचाया। हाँ, बस एक बार तुम्हारी वीडियो ली थी, लेकिन वो भी लॉस्ट हो चुकी थी, किसी ने उसे नहीं देखा। सो ये वही दाईशुआन वाली वीडियो की बात कर रहा होता है। तो Xiao Mu कहती है, क्या तुम्हें पता है किसी को धोखा देने से कैसा फील होता है? और जब आप उस पर सबसे ज़्यादा ट्रस्ट करते हो वही इंसान आपके साथ चीट करे। तो Chen Mo कहता है, मुझे पता है, तुम मुझ पे ट्रस्ट नहीं करोगी, मुझे पता है तुम्हें इस टाइम कैसा फील हो रहा होगा, लेकिन मैं तुम्हें सब बताना चाहता हूँ। एक चिप देकर उसे कहता है, तुम्हें सब खुद ही पता चल जाएगा, एक बार इसे देख लो। लेकिन वो काफ़ी गुस्से में होती है, इसलिए कहती है, क्या तुम्हें लगता है मैं तुम पे अब भी ट्रस्ट करूँगी? डैन कहती है, अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए सच्ची फीलिंग्स हैं तो तुम मुझे छोड़ दो। तो वो कहता है, ये तुम क्या बोल रही हो, तुम्हें मैं कैसे छोड़ सकता हूँ? तो वो कहती है, तुमने मुझे हर्ट किया है, मेरी सिस्टर को हर्ट किया है, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, मैं तुम्हें कभी देखना नहीं चाहती। एंड चली जाती है। एंड बेचारा Chen Mo कुछ नहीं कर पाता। आगे वो सैड होकर स्नैक्स खाती है। सो गाइस, ये तो सी ड्रामा का फैक्ट है, जब भी कोई एक्टर या एक्ट्रेस सैड होती है तो वो खाने लगती है। तभी मैंगुई आकर उसे सैड देखकर कहती है, क्या तुम्हें उसका सच पता चल गया? तो वो कहती है, हाँ आप सही थी, मैं अब उस पर ट्रस्ट नहीं करूँगी। कि तभी Xiao Mu देखती है मैंगुई का हैंड हर्ट है और पूछती है, ये कैसे हुआ? तो वो कहती है, बस छोटी सी चोट है। तो Xiao Mu अपना फ़ोन चेक करती है जिसमें लोगों की गॉसिप से भरे कमेंट्स आए होते हैं एंड सारी गॉसिप्स इनकी आइडेंटिटी को लेकर ही होती हैं। तो मैंगुई Xiao Mu से कहती है, इस पे ध्यान मत दो। तो Xiao Mu उसे हक करके थैंक्स कहती है। वेल Xiao Mu उसे बताती है कि मेरे डैड हॉस्पिटल में हैं, उन्हें जल्दी डिस्चार्ज कर दिया जाएगा, इसलिए मैं कुछ दिनों के लिए उनकी केयर करने के लिए अपने होम टाउन जा रही हूँ। तो मैंगुई उसे अपना क्रेडिट कार्ड देती है कि ये तुम्हारे काम आएगा। इधर बनाना वापस घर आता है तो Chen Mo वहाँ पागलों की तरह लेटा होता है। तो वो उसे उठाता है एंड बताता है कि मुझे सब पता चल गया कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ। अगर Xiao Mu मैंगुई की ट्विन सिस्टर थी तो वो अब तक कहाँ थी? तो Chen Mo कहता है, उसे पता चल गया कि मैं एक रिपोर्टर था, मैं आज उसे सच बताने ही वाला था, लेकिन मैं काफ़ी लेट हो गया। तो बनाना उसे कंसोल कराता है। नेक्स्ट मॉर्निंग टैंगशिन उसे पागलों की तरह सोता हुआ देखकर बनाना से कहती है, ऐसा लग रहा है कि ये मर गया है। तो बनाना उसे उठाता है, लेकिन वो फिर से सो जाता है। देन आगे उसे Xiao Mu के डैड की कॉल आती है कि Xiao Mu और तुम दोनों के बीच क्या हुआ है। तो Chen Mo पूछता है, आप कहाँ हैं, बैकग्राउंड में इतना नॉइज़ क्यों है? तो वो बताते हैं कि मैं डिस्चार्ज हो गया हूँ, Xiao Mu एंड मैं अपने घर वापस जा रहे हैं। कि तभी उनकी नज़र टीवी पे चल रही न्यूज़ पे जाती है कि लास्ट नाइट उन दोनों का खुलासा हो चुका है। तो Chen Mo उनसे पूछता है, आप इस टाइम हैं कहाँ? तभी पीछे से Xiao Mu की आवाज़ आती है कि बस थोड़ी देर में आती ही होगी।
एंड फ़ोन कट जाता है। तो Chen Mo ये सुनकर जल्दी से भागता है। इधर वो बस में चढ़ ही रहे होते हैं, तभी Chen Mo वहाँ आ जाता है एंड Xiao Mu को रुकने के लिए कहता है, लेकिन वो बस में आकर बैठ जाती है। तो उसके डैड कहते हैं, ये तो Chen Mo की आवाज़ है, लेकिन वो उसे इग्नोर करती है एंड उनकी बस चली जाती है। आगे हम Chen Mo को भी सैड वाली मूड में नूडल्स खाते हुए देखते हैं। तभी बनाना फ़ोन चेक करता है एंड उसे न्यूज़ से पता चलता है कि मैंगोई की ट्विन सिस्टर सिटी छोड़ के चली गई है एंड समझ जाता है कि Chen Mo अपसेट क्यों है। इधर ये दोनों भी अपने होम टाउन पहुंच जाते हैं। इधर चैंग मिंग ने मैंगोई को फ्यूचर प्लान्स का डिस्कस करने के लिए बुलाया होता है। तो मैंगोई यहाँ अपना एटीट्यूड दिखाती है कि मैंने तुम्हारे साथ पाँच साल से वर्क किया है, लेकिन तुमने कभी भी मेरे फ़ायदे के लिए कुछ नहीं किया, बस सारा प्रॉफिट खुद ही रख लिया। अब मैं तुम्हारे साथ वर्क नहीं करना चाहती। एंड चली जाती है। आगे Xiao Mu बर्तन धो रही होती है तो उसकी फिंगर कट हो जाती है। तभी मैंगोई की उसे कॉल आती है जो उसका हालचाल लेती है। तो Xiao Mu उससे पूछती है, क्या Chen Mo की कॉल आई थी? तो वो उसे मना करती है कि तुम टेंशन मत लो, अब वो तुम्हारे पास भटकेगा भी नहीं। आगे एक लेडी उनके कैफ़े पे आती है एंड Xiao Mu से कहती है, तुम तो काफ़ी ब्यूटीफुल हो, तुम मेरे नेफू से मिल लो, वो लगभग तुम्हारी ही उम्र का है। तो Xiao Mu के डैड उन्हें मना करते हैं। तो वो उनसे कहती है, क्या आपको इसकी शादी की चिंता नहीं है? इसकी सिस्टर तो एक काफ़ी बड़ी सुपरस्टार है ना, क्या आप इसे ऐसे रख के काम कराना चाहते हैं? जिसे सुन के Xiao Mu को काफ़ी बुरा लगता है। तो वो उनकी बकवास रोकने के लिए कहती है, ठीक है, मैं आपके नेफू से मिल लूँगी। तो वो लेडी खुशी से चली जाती है। तो उसके डैड उससे कहते हैं, तुमने उन्हें हाँ क्यों बोला, क्या तुम्हें Chen Mo की चिंता नहीं है? तो वो कहती है, उसका नाम मत लीजिए, अब हमारे बीच कुछ नहीं है। एंड चली जाती है। आगे उनका नेफू Xiao Mu से मिलने आता है, जो काफ़ी पागल एंड पकाऊ होता है, जहाँ Xiao Mu का दिमाग खराब हो जाता है कि इससे पीछा कैसे छुड़ाए। एंड तभी उसे एक किड बुलाने आ जाता है एंड वो चला जाता है। आगे Xiao Mu कुछ बॉक्सेस उठाकर रख रही होती है, तभी उसके डैड उसे आवाज़ देते हैं एंड अंदर जाकर वापस आती ही है कि वो देखती है कि कोई उसकी हेल्प करके चला गया है। देन उसे उसी लड़के का मैसेज आता है जो उसे हेलो बोलता है, लेकिन वो उसे रिप्लाई नहीं करती। तो आगे रात में वो उसे आकर मिसबिहेव करने लगता है कि तुमने मेरा रिप्लाई क्यों नहीं किया। तो वो उसे सुनाने लगती है। तो वो उसे धमकी देता है कि तुम चुपचाप मेरी गर्लफ्रेंड बन जाओ वरना अच्छा नहीं होगा। एंड उसका हाथ पकड़ लेता है। तो वो हाथ छुड़ाने की कोशिश करती है लेकिन वो नहीं छोड़ता।
动手你动什么？
कि तभी वहाँ Chen Mo पहुँच जाता है एंड उसके डंडा मार के उसे स्टॉप कराता है।
तो वो पूछता है, तुम कौन हो? तो Chen Mo कहता है, तुम एक गर्ल को छेड़ रहे हो, मैंने तुम्हारी वीडियो बना ली है, अब मैं इसे ब्रॉडकास्ट करूंगा। तो वो डर के भाग जाता है। तो Xiao Mu उससे पूछती है, तुम यहाँ कैसे आए? तो वो तुम ही थे जिसने मेरी हेल्प की। एंड फ्लैशबैक दिखाते हैं जब Chen Mo ने उसकी हेल्प की थी, उसकी बॉक्सेस रखकर भी एंड उस गाय से उसका पीछा छुड़ाकर भी। Chen Mo उससे कहता है, मैं तुम्हारे लिए वरीड था। Xiao Mu कहती है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, तुम वापस चले जाओ। एंड जा ही रही होती है कि वो उसे रोकता है। तो वो कहती है, अब मैं एक सुपरस्टार नहीं रही, तुम्हें मेरा पीछा करके अब कोई न्यूज़ नहीं मिलेगी, तो तुम मुझे छोड़ दो। Chen Mo कहता है, मैं तुमसे माफ़ी मांगने आया हूँ, मैं मानता हूँ मैंने तुम्हें धोखा दिया, झूठ बोला, लेकिन मैंने तुम्हें कभी हर्ट नहीं किया। तो वो कहती है, लेकिन अभी तुम मुझे हर्ट कर रहे हो। तो Chen Mo कहता है, ठीक है, तुम मुझसे नाराज़ हो, लेकिन तुम्हारे ड्रीम का क्या? क्या तुम दोबारा एक्ट्रेस बनना नहीं चाहती? तो वो कहती है, नहीं। तो वो कहता है, तुम ऐसा मैंगोई की वजह से बोल रही हो ना? तो वो कहती है, तुम मुझ में इंटरफेयर मत करो, मुझे तुम्हारे प्यार पे बिलीव नहीं है। एंड जा ही रही होती है कि Chen Mo उसे खींच के पकड़ लेता है।
忘掉，想着
देन उसे किस करता है।
旧的爱情注定
तो वो उसके एक रख देती है
着你不下。
एंड अंदर चली जाती है।
遗忘的、绝望的、伤心的。
सो ये एपिसोड यहीं एंड होता है। If you like this video, please like, share and comment, and yeah, don't forget press the bell icon. So thanks for watching this video. Bye bye and take care.